नमस्कार दोस्तों, जो छात्र bihar daroga pt exam का वेट कर रहे हैं उनके लिए दो बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। तो चलिए जानते हैं bihar daroga pt exam के रिलेटेड क्या अपडेट आई है। साथ ही इस वीडियो में जानने वाले हैं कि bihar daroga pt exam कब तक हो सकते हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले एक दुख भरी खबर आई है कि बिहार में 11 जुलाई को होने वाले बीएड एंट्रेंस एग्जाम को स्थगित कर दिया गया। आखिर ये एग्जाम क्यों स्थगित किया गया? क्योंकि कोरोना संक्रमण को लेकर अभी सरकार की ओर से अनुमति नहीं दी गई है, यानी कि कोरोना संक्रमण के कारण अभी सरकार की ओर से परीक्षा लेने की अनुमति नहीं दी गई है, इसलिए 11 जुलाई को होने वाले बिहार बीएड एंट्रेंस एग्जाम को स्थगित कर दिया गया। लेकिन उम्मीद है कि 6 जुलाई के बाद सरकार की ओर से एग्जाम लेने की अनुमति दे दी जाएगी। उसके बाद आपके बिहार बीएड एंट्रेंस एग्जाम का नया डेट जारी किया जाएगा। बिहार बीएड का एंट्रेंस एग्जाम भी आपका जुलाई के लास्ट वीक में ही लिया जा सकता है। वहीं सबसे बड़ी अपडेट आई है कि बिहार बीपीएससी छियासठवीं मुख्य परीक्षा अगस्त तक संभव। बीपीएससी छियासठवीं प्रतियोगिता परीक्षा से राज्य में छह सौ इक्यानवे पदों पर नियुक्ति के लिए होनी है। बिहार लोक सेवा आयोग ने छियासठवीं बीपीएससी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा की मुख्य परीक्षा के फॉर्म भरे जा चुके हैं। अगस्त में इसकी परीक्षा ली जाएगी। वहीं आप सभी को पता है कि बिहार स्टेट कोऑपरेटिव बैंक में वैकेंसी 200 पदों पर मार्च 2021 में आई थी और इसका एग्जाम भी 10 जुलाई 2021 को लिया जाएगा। साथ ही कल जो पैंसठवीं बीपीएससी मुख्य परीक्षा का रिजल्ट जारी किया गया है, इसका भी इंटरव्यू आपके जुलाई के लास्ट वीक में ही लिया जाएगा। इन सभी अपडेट को देखकर ऐसा ही लगता है कि बिहार में एग्जाम का दौर अब शुरू हो चुका है और आपके bihar daroga pt exam भी जल्द लिए जाएंगे। इसलिए आपको bihar daroga pt exam के रिलेटेड अपडेट 15 से 25 जुलाई के बीच मिल जाएगी। 15 से 25 जुलाई के बीच आपको पता चल जाएगा कि bihar daroga pt exam कब होंगे। तो bihar daroga exam के रिलेटेड जैसे ही कोई लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।